लॉरेंस बिश्नोई गैंग से जान से मारने की धमकी मिलने के बाद mumbai police ने एक्टर salman khan को बंदूक लाइसेंस जारी किया है। Gun license जारी होने और इसके इस्तेमाल को लेकर भी कुछ शर्तें हैं जिनका पालन करना अनिवार्य होता है। तो जानते हैं Gun license कैसे बनता है, इसकी क्या शर्तें हैं, किन लोगों को ये जारी होता है और किसके पास ये लाइसेंस बनाने का अधिकार नहीं है। तो जानते हैं इन सभी सवालों के जवाब के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अलग अलग राज्यों में लाइसेंस जारी करने का अधिकार जिलाधिकारी यानी डीएम, जिला कलेक्टर, कमिश्नर या फिर इस रैंक के अधिकारी के पास होता है। लाइसेंस को जारी करने में पुलिस थाना और स्थानीय प्रशासन का रोल होता है। अलग अलग राज्यों में इसके आवेदन का तरीका अलग अलग होता है। जैसे कुछ राज्यों में इसके लिए डीसीपी कार्यालय तो वहीं कुछ राज्यों में एसडीएम ऑफिस में इसके लिए आवेदन करना पड़ता है। आवेदन करने के बाद जांच के लिए आपकी एप्लीकेशन को एसपी ऑफिस भेज दिया जाता है। थाने से लाइसेंस अधिकारी को रिपोर्ट भेजी जाती है। रिपोर्ट पॉजिटिव रहती है तो मंजूरी दे दिया जाता है, वरना लाइसेंस नहीं जारी किया जाता है। लाइसेंस के लिए आवेदन शुल्क दस रुपये से लेकर तीन सौ रुपये तक है। ये इस बात पर निर्भर है कि किस तरह के हथियार के लिए आवेदन कर रहे हैं। जैसे हेडगन, पिस्टल और रिवॉल्वर या फिर राइफल लाइसेंस के लिए आवेदन कर रहे हैं तो इसके लिए सौ रुपये आवेदन शुल्क देना होगा। आवेदन के साथ कई तरह के दस्तावेज लगाए जाते हैं। इनमें पहचान प्रमाण पत्र, address proof, medical certificate, age certificate, character certificate, आय प्रमाण पत्र और संपत्ति की जानकारी देने वाले दस्तावेज भी शामिल होते हैं। पहले Gun license तीन साल के लिए मिलता था, अब इसको बढ़ाकर पाँच साल कर दी गई है। पाँच साल पूरे होने के बाद लाइसेंस को रिन्यू करना होता है। arms act 1959 के मुताबिक Gun license आत्मरक्षा के लिए किया जाता है। लाइसेंस के लिए आवेदक की उम्र 21 साल होनी चाहिए और भारत का नागरिक होना चाहिए। पुलिस रिकॉर्ड में गंभीर आपराधिक मामले नहीं होने चाहिए, उसे शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य होना जरूरी है। इसके अलावा आवेदक को ये भी बताना होगा कि जान का खतरा है या फिर नहीं है। कुछ खास स्थिति में लोगों को Gun license नहीं जारी किया जाता है, जैसे उम्र 21 साल से कम होने पर, सजा प्राप्त कैदियों को, मानसिक रोगियों को या फिर किसी अशांत क्षेत्र में रहने वाले लोगों के लिए भी इसे जारी करने से मना किया जा सकता है। लाइसेंस मिलने के बाद भी आपको तय प्रक्रिया के आधार पर लाइसेंस खरीदना होता है। वहीं बंदूक खरीदने के बाद आपको स्थानीय थाने में इसकी जानकारी देनी होती है और हथियार की जानकारी भी पुलिस के पास होती है। वहीं समय-समय पर इसके बारे में जानकारी थाने में देनी होती है। I hope आपको Gun license के बारे में समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। तब तक के लिए आप सभी को मेरे तरफ से जय हिंद।